Hi everyone, good evening to all. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे, सेफ़ होंगे, घर पर होंगे। तो गाइस आज है संडे और Sunday comment box thirty seven आज हो चुका है। तो इसमें जो भी क्वेश्चंस आपने पुटअप किए हुए हैं, जो भी आपके क्वेश्चंस हैं वो देखेंगे आज आपके क्या क्या कमेंट है Sunday बॉक्स थर्टी सेवन के लिए, ठीक है। ओके, सो फर्स्ट है विपिन दहिया का। फर्स्ट है इनका क्वेश्चंस कि M D U second year के बीएड के एग्ज़ाम्स कब से हैं। तो फर्स्ट आपके क्वेश्चंस का मैं रिप्लाई दे दूं। अभी बीएड के कोई एग्ज़ाम नहीं है। एमडीयू में एमडीयू ने शेड्यूल जारी किया था कि आपके एग्ज़ाम होंगे जुलाई में, लेकिन अभी जो कोरोना की सिचुएशन चली हुई है उसके अकॉर्डिंग आपके एग्ज़ाम डिले होंगे और डिले होने के साथ साथ आपके एग्ज़ाम ऑनलाइन होने के पूरे पूरे चांसेस हैं, ठीक है। उसके बाद है कि एग्ज़ाम एमसीक्यू होंगे या फिर डिस्क्रिप्टिव एंड पर सब्जेक्ट के सेपरेट वीडियो बना देना बीएड सेकेंड ईयर बहुत हेल्पफुल होगा। बिल्कुल देखिए मोस्टली चांसेस हैं पीछे की तरह जो एमडीयू ने एग्ज़ाम लिए थे वो लिए थे एमसीक्यू बेस्ड आपके एग्ज़ाम हुए थे, ठीक है। तो उसी पैटर्न को एमडीयू फॉलो कर सकती है। एमसीक्यू क्वेश्चंस होने के काफ़ी चांसेस हैं और सबसे ज़्यादा ऑनलाइन एग्ज़ाम आपके होने के चांसेस हैं। अगर डिस्क्रिप्टिव होते हैं, सब्जेक्टिव आपके एग्ज़ाम होते हैं तो नोटिफिकेशन आ जाएगा। अभी तो इस मंथ में यूनिवर्सिटी ऑफ है, जैसे यूनिवर्सिटी ओपन होती है और क्या नोटिफिकेशन आता है एग्ज़ाम्स को लेकर वो फिर जल्द ही आपके साथ शेयर किया जाएगा, ठीक है। उसके बाद चारू, ग्रोइंग एंड चाइल्डहुड का सिलेबस कब तक कवर होगा? मैं बिल्कुल इसको स्टार्ट करा दूंगी चारू। एक यूनिट हो चुकी है और सेकंड यूनिट के दो टॉपिक हो चुके हैं, एक या दो टॉपिक हुए थे। थर्ड यूनिट के भी आपके एक या दो तीन टॉपिक जो थ्योरीज़ हैं, मोस्टली थ्योरीज़ आपकी हो चुकी हैं और जो नेक्स्ट टॉपिक हैं वो भी मैं स्टार्ट कराने की कोशिश करूँगी, ठीक है। उसके बाद है Ajay, C D L U second year के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस करवा दीजिए प्लीज़ और previous year questions paper provide करवा दो। सी डी एल यू के सेकेंड ईयर के कुछ क्वेश्चंस पेपर मैंने डाले हुए हैं, आप चैनल पर विजिट करोगे तो वहाँ पर आपको मिल जाएंगे सेकेंड ईयर के, ठीक है। और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस भी कराऊंगी। एक बार ये नोटिफिकेशन आ जाए कि एग्ज़ाम किस तरीके से होने वाला है, सब्जेक्टिव होगा या फिर एमसीक्यू होगा, ऑनलाइन ऑफलाइन किस तरीके से होगा। उसके बाद है Sonu, how will the exam for C R C university B Ed second year be online और ऑफलाइन this this time. देखिए सोनू जी, जो अब अभी जो कंडीशन है और जो लास्ट टाइम जो कंडीशन थी कोरोना की कंडीशन थी और अभी भी कोरोना की ही कंडीशन है, तो इस कंडीशन को ध्यान में रखते हुए आपके जो एग्ज़ाम होने के चांसेस है सी आर एस यू के वो एमसीक्यू होने के ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस हैं। एमसीक्यू अगर आपके यूनिवर्सिटी एग्ज़ाम लेती है, वैसे तो यूनिवर्सिटी ने बोला है कि सितंबर में आपके एग्ज़ाम होंगे, ठीक है, वो काफ़ी डिले हैं आपके एग्ज़ाम, तो देखते हैं तब तक सिचुएशन अगर अंडर कंट्रोल रहती है तो आपके एग्ज़ाम सब्जेक्टिव होंगे, अगर सिचुएशन इसी तरीके से बदतर रहती है तो आपके एग्ज़ाम एमसीक्यू बेस्ड ही होंगे, ठीक है, और ऑनलाइन होंगे। उसके बाद है Sushma, M D U B Ed second year के एग्ज़ाम करंट सिचुएशंस के अकॉर्डिंग कब तक होने की पॉसिबिलिटी है? देखिए जुलाई में तो होने की पॉसिबिलिटी बिल्कुल भी नहीं है, तो अगस्त तक आपके एग्ज़ाम जा सकते हैं एम डी यू के, ठीक है। उसके बाद है Divyanshu, C D L U B Ed second year का सिलेबस करवा दीजिए मैम प्लीज़, ठीक है। कुछ टॉपिक कराए हुए हैं सेकेंड ईयर के और वो आपके सी डी एल यू के अकॉर्डिंग भी बेनिफिशियल्स होंगे, आप वो वीडियो देख सकते हो, ठीक है। उसके बाद है Rajat Mehta, C D L U B Ed second year के कुछ सब्जेक्ट्स के previous year questions paper provide कराने के लिए आपका thank you. Please बचे हुए सब्जेक्ट के भी क्वेश्चंस पेपर प्रोवाइड करा देना। बिल्कुल दो तीन क्वेश्चंस पेपर और हैं मेरे पास, वो भी मैं कराने की जल्द से जल्द आपको प्रोवाइड कराने की कोशिश करूँगी, ठीक है। उसके बाद है Vishal, hello ma'am, T T G T H TET में मैथ और साइंस सब्जेक्ट के लिए एक पेपर होता है या अलग अलग एच टेट पेपर देना पड़ता है? देखिए अगर आप मैथ और साइंस का एग्ज़ाम दे रहे हो तो आपको दो पेपर देने पड़ेंगे, मैथ का अलग देना पड़ेगा, साइंस का अलग देना पड़ेगा, ठीक है। सी टेट की तरह नहीं है कि तीस नंबर का मैथ आ गया और तीस नंबर का आपका साइंस के क्वेश्चंस आ गए, यहाँ पर अलग अलग सेपरेट आपके क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है, अलग पेपर आपका होगा इसके लिए। उसके बाद है Nisha, B Ed second year DCRUST university के एग्ज़ाम कब होंगे और पेपर पैटर्न क्या रहेगा? डिक्रस्ट यूनिवर्सिटी के आपके जुलाई या फिर अगस्त में आपके एग्ज़ाम होंगे और डिस्क्रिप्टिव होने के चांसेस हैं, मे बी ऑनलाइन ही हो, क्योंकि लास्ट टाइम जब एग्ज़ाम आपके हुए थे तो ऑनलाइन हुए थे और सब्जेक्टिव टाइप आपके क्वेश्चंस आए थे, यानी फोर क्वेश्चंस करने थे उसमें। तो हो सकता है कि यूनिवर्सिटी उसी पैटर्न को फॉलो करे, क्योंकि क्लासेस इतने अच्छे से लगी नहीं हैं। देखते हैं क्या नोटिफिकेशन आता है यूनिवर्सिटी की तरफ से। उसके बाद है Preeti, C R S U B Ed first year के एग्ज़ाम कब तक होंगे? हिंदी बुक्स की नोट्स की वीडियो कब तक आएंगी? कल आएगी नेक्स्ट आपकी वीडियो हिंदी की। और सी आर एस यू के आपके एग्ज़ाम्स वैसे तो सितंबर में बोल रहे हैं, देखते हैं सितंबर तक कंडीशन क्या होती है, कंडीशन के ऊपर ही आपके एग्ज़ाम्स बेस्ड हैं, ठीक है। उसके बाद है Sonu, I G U B Ed first year के एग्ज़ाम कब होंगे? सेकंड क्वेश्चन है, फर्स्ट फ़र्स्ट ईयर के एग्ज़ाम होंगे या फिर उन्हें भी प्रमोट कर दिया जाएगा? देखिए, फ़र्स्ट ईयर के जो भी एग्ज़ाम होंगे या फिर प्रमोट करेंगे, अभी तक यूनिवर्सिटी की तरफ से इस तरीके का कोई नोटिफिकेशन नहीं आया कि प्रमोट किया जाएगा आगे या फिर उनके एग्ज़ाम होंगे, ठीक है। अभी तो यूनिवर्सिटी, सभी यूनिवर्सिटीज़ बंद हैं, तो जैसे ही यूनिवर्सिटी ओपन होती हैं, एग्ज़ाम्स के बारे में क्या नोटिफिकेशन जारी करते हैं स्पेशली बीएड के लिए, वो जब नोटिस आएगा तभी मैं आपको कुछ बता पाऊँगी, ठीक है। वैसे तो आपके एग्ज़ाम्स जुलाई या फिर अगस्त में ही होने की संभावना है, ठीक है। उसके बाद Jyoti, M D U B Ed second year के एग्ज़ाम कब तक होंगे, क्या इस बार भी ऑनलाइन एग्ज़ाम होंगे या ऑफलाइन? ज्योति, के यू के जो आपके एग्ज़ाम्स हैं मोस्टली ऑनलाइन होने के चांसेस हैं। के यू बार बार यही कह रहा है कि हम एग्ज़ाम ऑनलाइन लेंगे और पॉसिबल भी यही है कि इस सिचुएशन में आपके एग्ज़ाम ऑनलाइन हो और आपके सब्जेक्टिव होंगे अगर आपके एग्ज़ाम ऑनलाइन होते हैं तो, ठीक है। ऑफलाइन कम चांस हैं होने के। उसके बाद है Suman, hello ma'am, S B A की फाइन फ़ाइल बनेगी, उसमें स्कूल नेम की इंटर्नशिप कैसे करें? बी एस यू में डिस्टेंस से बी एड कर रही हूँ और किसी स्कूल में टीपी के लिए भी नहीं गई, मैं सी आर एस यू से हूँ। देखिए, जो कंडीशन अभी चली हुई है उसकी वजह से आप टीपी पर नहीं गए हो, ये भी एक सिचुएशन हो सकती है। बाकी तो स्कूल्स सॉरी जो आपके कॉलेजेस हैं वो ही आपको टीपी पे भेजते हैं। तो आपकी जो फ़ाइल बनेगी एस बी ए की, स्कूल बेस्ड एक्टिविटी की जो फ़ाइल बनेगी, उसके लिए मैंने एक अलग से वीडियो बनाई हुई है, आप उस वीडियो को देख सकते हो। वहाँ पर आपको पता चल जाएगा कि कैसे कैसी एक्टिविटीज़ आपको डालनी है। अगर आप इंटर्नशिप के लिए नहीं गए हो तो वो वीडियो देखकर आपको काफ़ी हेल्पफुल, आपको हेल्प मिल जाएगी उस वीडियो से, ठीक है। उसके बाद है Sonu, please reply half full video. Sir मैंने बीए फाइनल कोटा यूनिवर्सिटी से किया है प्राइवेट, ओके, और अब मैं एमए फाइनल कोटा यूनिवर्सिटी से कर सकता हूँ क्या प्राइवेट? अगर आपने बीए भी कोटा से किया है तो आप एमए किसी यूनिवर्सिटी से कर सकते हो। अगर आप कोटा यूनिवर्सिटी से करना चाहते हो तो कोटा यूनिवर्सिटी से आप एमए कर सकते हो। आपको माइग्रेशन देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, एक यूनिवर्सिटी में आप ऐसे कर सकते हो, ठीक है। बट मैं शेखावत यूनिवर्सिटी से बीएड कर रहा हूँ, ओके, आपने बीए की उसके बाद आप बीएड कर रहे हो, ठीक है। तो क्या मैं फाइनल कोटा यूनिवर्सिटी से कर सकता हूँ क्या प्राइवेट? अगर आप अभी शेखावत यूनिवर्सिटी से बीएड कर रहे हो कोई बात नहीं, आपने माइग्रेशन दे दिया होगा कोटा यूनिवर्सिटी से, और जब आप बीएड कंप्लीट कर लोगे और दूसरी यूनिवर्सिटी में जब आप जाओगे तो माइग्रेशन शेखावत यूनिवर्सिटी आपको दे देगी। तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है कि आप यूनिवर्सिटी चेंज करके कोई कोर्स कर रहे हो, ठीक है। लेकिन किसी ने कहा है कि अगर मैं एमए फाइनल कोटा यूनिवर्सिटी से करता हूँ, करेंगे तो आपकी बीएड की स्कॉलरशिप रुक जाएगी। ये देखिए, स्कॉलरशिप के बारे में मुझे ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है, ज़्यादा नॉलेज नहीं है कि स्कॉलरशिप का क्या कुछ रहता है, ठीक है। मेरा कोई टचअप नहीं है, मेरा कोई लिंक नहीं है स्कॉलरशिप से और ना ही मुझे पता है कि स्कॉलरशिप कैसे क्या कुछ रहती है। तो आप इसके लिए उनसे कांटेक्ट कीजिए या तो अपने कॉलेज से कांटेक्ट कीजिए जहाँ से आप बीएड कर रहे हो, वो आपको ज़्यादा अच्छे से बता पाएंगे, या फिर उनसे कांटेक्ट कीजिए जो स्कॉलरशिप ले रहे हैं, ठीक है। तो इस बारे में मैं आपसे इतनी ज़्यादा मुझे नॉलेज नहीं है भाई स्कॉलरशिप के बारे में, ठीक है। तो मैं आपको कुछ भी नहीं बता पाऊँगी अपनी तरफ, तरफ से। उसके बाद है चित्रा मैम, मेरा बीएड सेकेंड ईयर का रिज़ल्ट में आर एल शो हो रहा है। इंस्टीट्यूट वाले कह रहे हैं कि यूनिवर्सिटी से मेरी माइग्रेशन खो गई है, टाइम लगेगा। मैम बिना फर्स्ट ईयर क्लियर हुए एग्ज़ाम देने देंगे? एमडीयू यूनिवर्सिटी है मेरी। रिज़ल्ट के लिए मुझे क्या कुछ करना चाहिए, कुछ समझ नहीं आ रहा है। बिल्कुल देखिए, अगर आपका माइग्रेशन और माइग्रेशन गुम हो गया यूनिवर्सिटी की तरफ से, अगर आपके फर्स्ट ईयर के रिज़ल्ट के सामने आर एल शो हो रहा है तो हो सकता है कि आपका फर्स्ट ईयर का रिज़ल्ट क्लियर हो, वो सिर्फ यूनिवर्सिटी ने रोक लिया है क्योंकि आपके डॉक्यूमेंट कंप्लीट नहीं है। अगर आपके डॉक्यूमेंट कंप्लीट नहीं है तो आपके जो सेकंड ईयर के एग्ज़ाम होंगे उस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। आप सेकंड ईयर के एग्ज़ाम इजीली दे सकते हो, लेकिन सेकंड ईयर में जब आप एग्ज़ाम दोगे दोगे लास्ट सेकंड ईयर में जब आप रहोगे तब तक आपको आपके माइग्रेशन यूनिवर्सिटी के पास पहुंच जाना चाहिए, नहीं तो आपका सेकंड ईयर का भी रिज़ल्ट रोक लेगी यूनिवर्सिटी, जैसे आपका फर्स्ट ईयर का रोक लिया है, ठीक है। तो आप ये ध्यान रखिएगा कि सेकंड ईयर में जब आप हैं और सेकंड ईयर जब आप कंप्लीट करते हो, जब आप फाइनल एग्ज़ाम देते हो सेकंड ईयर के, तब तक आप अपना माइग्रेशन यूनिवर्सिटी तक पहुंचा दो। ये आप देखें या फिर अपने कॉलेज को कहें, जैसे भी आप करें, ठीक है। उसके बाद है सोनू, इनका एक और काफ़ी बड़ा क्वेश्चन है। मैम सॉरी, मेरे बीए में subject first Hindi, geography, third political science, okay. मेरा बीएड दो साल फर्स्ट ईयर साल आ, है, क्या मैं बीएड में सब्जेक्ट में कंफ्यूज कंफ्यूज हूँ? फर्स्ट आपने हिंदी लिया है, ओके। दूसरा सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन अगर मैं एसएस लूँ, मतलब सामाजिक विज्ञान लूँ, तो कोई दिक्कत नहीं होगी? भी कोई दिक्कत नहीं होगी। आपके पास बीए में ज्योग्राफी है, पॉलिटिकल साइंस है, तो आपका दूसरा जो सब्जेक्ट बनता है हिंदी के साथ जो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन बनता है वो एसएस ही बनता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी आपकी, ठीक है। अगर आप इसके साथ दूसरा कोई कॉम्बिनेशन में सब्जेक्ट ले लेते हो तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। आगे जब आप कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम देने के लिए जाओगे तो आपके सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन ज़रूर देखे जाएँगे कि बीएड में आपके सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन क्या हैं, या फिर ग्रेजुएशन में आपके मोस्टली सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन बन रहे हैं या नहीं बन रहे हैं। तो आपको एसएस लेने में कोई दिक्कत नहीं होगी हिंदी के साथ। ये बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन है हिंदी और एसएस का, ठीक है जी। ओके, यहाँ तक हो गया आपका क्वेश्चंस। इसमें मेरी रुचि है, जबकि रीट सेकंड लेवल में तो कोई भी सब्जेक्ट में सिक्सटी मार्क्स का ही होता है ना, जैसे पॉलिटिकल और हिस्ट्री हो या ज्योग्राफी एक्सेट्रा। हाँ, सिक्सटी मार्क्स का होता है रीट में सेकंड लेवल जब आप जाते हो, ठीक है, सिक्सटी मार्क्स का होता है। और जो भी आप सब्जेक्ट लोगे, ठीक है, उसी का आपका रीट में या फिर अदर कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए आप देते हो, एच टेट देते हो या फिर आप सी टेट ही देते हो, जो सेकंड लेवल आपका होता है उसमें भी सिक्सटी मार्क्स के, जैसे आप सोशल साइंस के देते हो तो वहाँ पर भी सिक्सटी मार्क्स के आपके सोशल साइंस के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएँगे, ठीक है। तो भाई टोटल मिलाकर ना आपका जो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन है हिंदी और एसएस बेस्ट है, ठीक है। और क्या क्वेश्चन है आपका? सर मैंने ज्योग्राफी सब्जेक्ट लिया बीएड में तो आगे first grade and second grade का दिक्कत दे सकता है, क्योंकि जो ज्योग्राफी सब्जेक्ट है वो इलेवेंथ और ट्वेल्थ में आता है। Please reply. देखिए कोई दिक्कत नहीं होगी, ज्योग्राफी आपने लिया है, बीए में आपके पास ज्योग्राफी है, पॉलिटिकल साइंस है, आगे चलकर आपको ना तो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन में कोई दिक्कत होने वाली है और ना ही आपकी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स अगर आप देते हो उसमें कोई भी दिक्कत होने वाली है, ठीक है। तो टेंशन ना लीजिए। एसएसटी सब्जेक्ट सामाजिक विज्ञान लूँ या ज्योग्राफी लूँ? देखिए ज्योग्राफी आपकी एसएस में ही इंक्लूड होती है। बीएड की मैं बात करूँ, आप जब बीएड में एसएस लेते हो तो ज्योग्राफी, हिस्ट्री और पॉलिटिकल साइंस दोनों तीनों का कॉम्बिनेशन उसको एसएस कहा जाता है। तो आपको ज्योग्राफी अलग से बीएड में लेने की ज़रूरत नहीं होगी, वो एसएस में ही इंक्लूड होती है, ठीक है। हाँ जी, अगर आपको अभी भी कोई डाउट है तो आप मुझे दोबारा कमेंट कर सकते हो। I hope मैंने डाउट तो आपका क्लियर कर ही दिया है, तो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन में कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। फिर भी अगर कोई डाउट रह गया आपका तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। अब बताओ, बीएड फर्स्ट ईयर में हूँ शेखावत यूनिवर्सिटी से, प्लीज़ सर ध्यान से पढ़ेगा मेरा कमेंट। अब मेरे पास तैयारी करने के लिए तीन साल तो मान ही लीजिए लगभग दो हज़ार तेईस से चौबीस, कोचिंग करूँ या सेल्फ स्टडी? देखिए सेल्फ, अगर आप कोचिंग भी लेते हो ना तो, तो भी आपको सेल्फ स्टडी तो करनी पड़ेगी, ठीक है। अगर आप कोचिंग ना लेकर भी सेल्फ स्टडी करते हो तो उसमें थोड़ा सा ये होगा कि सपोर्ट कम मिलेगा आपको, ठीक है। अगर कोचिंग की आप सोच रहे हो तो आपको सेल्फ स्टडी ज़रूर करनी पड़ेगी, ये तो है बात, ठीक है। सेल्फ स्टडी करूँ प्लीज़ बताओ, और बुक्स लक्ष्य की बुक्स पढ़ूँ प्लीज़ सर, मेरा बीएड सेकेंड ईयर में पहला साल है या फिर फर्स्ट ईयर है।
अभी आप बीएड फ़र्स्ट ईयर में हैं और अभी आप कोचिंग, वैसे तो कोचिंग सेंटर ही बंद है इस सिचुएशन में, तो आप सेल्फ स्टडी कीजिए, वो आपके लिए बेस्ट होगा, ठीक है। बुक्स आप देख लीजिए, एन सी ई आर टी पढ़ोगे तो काफ़ी बेटर है। Next Sangeeta Singh, M D U B Ed first year के रीअपियर के फॉर्म सेशन 2018 से 2020 वाले की फॉर्म कब से भरी जाएँगी, प्लीज़ बताइए। अभी ये नोटिफिकेशन चेक करना पड़ेगा संगीता, ये मैंने चेक नहीं किया है, ठीक है, चेक करके बताऊंगी आपको। नेक्स्ट निधि, डीएसएसबी में पीजीटी के लिए क्या प्रोसेस होगी, लास्ट डेट कब की है? अभी तो पीजीटी के लिए डीएसएसबी ने कोई फॉर्म निकाला ही नहीं है, तो लास्ट डेट मैं नहीं बता पाऊँगी कि लास्ट डेट क्या है। और पीजीटी के लिए आपका प्रोसेस सिलेबस क्या रहेगा डीएसएसबी में? डीएसएसबी में हिंदी होगा, इंग्लिश होगा, जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चंस होंगे, रीजनिंग वगैरह के हो जाएंगे, मैथ का होगा पीजीटी के लिए अगर आप चाह रहे हो तो मैथ भी होगा टेन मार्क्स में, और आपके सब्जेक्ट जो आपका मेन सब्जेक्ट है उसके क्वेश्चंस रहेंगे, ठीक है। उसके बाद है विनीत, विनीत री इवैल्यूएशंस में कितने नंबर बढ़ सकते हैं? देखिए ये तो यूनिवर्सिटी के ऊपर डिपेंड करता है, कभी यूनिवर्सिटी री इवैल्यूएशंस के फॉर्म में मार्क्स नहीं इंक्रीज़ करती है और कभी कभी बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ कर लेती है, ठीक है। तो लास्ट जो सी आर एस यू के री इवैल्यूएशंस का जो रिज़ल्ट आया था उसमें बहुत ज़्यादा मार्क्स इंक्रीज़ किए थे, किसी के बढ़ा दिए थे, किसी के नहीं बढ़ाए थे। जो पास बिल्कुल पासिंग मार्क्स के करीब थे उनके बहुत ज़्यादा मार्क्स भी बढ़े थे और किसी को पास भी किया था। तो मैं नहीं बता पाऊँगी कि, कि री इवैल्यूएशंस में कितने मार्क्स बढ़ते हैं, वो यूनिवर्सिटी के ऊपर डिपेंड करता है, टीचर के मूड के ऊपर डिपेंड करता है कि वो कितने मार्क्स आपके बढ़ाते हैं, ठीक है। तो ये थे आपके कमेंट आज के लिए, कमेंट Sunday कमेंट बॉक्स। अगर किसी के डाउट अभी भी क्लियर नहीं है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, या फिर आप अपने ही कमेंट के डिस्क्रिप्शन में भी उसको कमेंट छोड़ सकते हो कि मेरा ये डाउट था और मेरा ये डाउट क्लियर नहीं हुआ है, ठीक है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। हाँ, कल से सोशल साइंस की नेक्स्ट वीडियोस जो वीडियोस हैं वो स्टार्ट करूँगी, हिंदी की भी कल नेक्स्ट वीडियो आएगी, और जो सोशल साइंस वाले स्टूडेंट्स हैं उनके लिए क्लासेस या जो वीडियोस हैं वो कल से स्टार्ट हो जाएंगी, ठीक है। चैनल के साथ बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ, ठीक है। Thank you.